सबसे पहले सीट को अपनी हाइट के अकॉर्डिंग अजस्ट करें आपकी बैक पैड के बिलकुल साथ हो यू शुद बी सीटर कंफटेबली आपके फीट फ्लैट हो और नीज बेंड हो जो बार है वापके शोल्डर हाइट पर होनी चाहिए और पैड जो है 90 डिग्री होना च यह अल्बोस बेंट हो और ग्रिप आपका प्रोडेट हो आप स्लो एंड कंट्रोल्ड फॉर्म में यह एकसेज करेंगे और इसका जो पैटरन है वो मिशीन का पैटरन बिलकुल फिक्स्ट है मतलब आप इस पैटरन को चेंज नहीं कर सकते नाव यह आपके डेल स्ट्रें हो आपको यहां पर दूसरे स्टेबलाइजर मसल्स को इन्वाल करने की जरूर्द नहीं पढ़ती तो पर्फॉर्म दिस एकसरसाइज एक तो तो टोल्रप्स कैन बीपर्फॉर्म अकॉर्द तो यह गोल्स